तो देखा आपने, आज मैं जो स्नैक्स की रेसिपी लेके आई हूँ वो कितना क्रिस्पी है। नमस्कार, मैं अंकिता आज आपके लिए लेके आई हूँ टी टाइम स्नैक्स की रेसिपी। तो चलिए क्रिस्पी सा स्नैक्स बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बोल में डालेंगे हम एक छोटी कटोरी चने की दाल और एक छोटी कटोरी मूंग की दाल और उसी कटोरी के नाप से एक छोटी कटोरी साबूदाना और एक छोटी कटोरी उड़द की दाल। अब हम इसे 3-4 बार साफ पानी से धो लेंगे और 2 घंटे के लिए भिगो कर रख लेंगे। और देखिए, मैंने इसे 2 घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। जो हमारी दालें हैं वो अच्छे से फूल गई है। अब हम बड़े बर्तन में आधा केजी चावल का आटा ले लेंगे। आटे को पहले अच्छे से छान लीजिएगा। अब हमने जिस कटोरी के नाप से सारी दालें डाली थी उसी कटोरी के नाप से 2 कटोरी इसमें ये सारी मिक्स दाल डाल देंगे। अभी मैं आपको थोड़ा बनाकर दिखाती हूँ, बाकी का मैं बाद में बनाकर तैयार करूँगी। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और अब डालेंगे 2 चम्मच तिल, 1 चम्मच इसमें डालेंगे अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और 1 बड़ा चम्मच घी का डाल देंगे। घी को हमें तेज़ गरम करके डालना है इसमें। आप चाहे तो इसकी जगह रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे या टेस्ट के अनुसार डाल लीजिए। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। आपको ध्यान रखना है, जब आप इसका आटा गूंदे तो थोड़ा थोड़ा पानी ही डालें, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो आटा पतला हो सकता है। और देखिए, इसका एकदम टाइट आटा मैंने लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा तेल या घी लगा लेंगे ताकि ये आटा हाथ पे ना चिपके। अब हम इसमें से थोड़ा सा आटा तोड़ लेंगे और नींबू के आकार की लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, इसी तरह से हमें सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेनी है इसी साइज की। बाकी की लोइयाँ भी हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, एक ही साइज की मैंने सारी लोई बनाकर तैयार कर ली है।
अब हम ये पूरी बनाने की मशीन ले लेंगे और इस पर तेल या घी लगा लेंगे। और ये देखिए 2 पोलोथीन को मैंने इस मशीन के साइज़ का काट लिया है। अब हम दोनों तरफ इसके इस तरह से इनको चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड लगा देना है। और पोलोथीन लगाने के बाद हम इस पर थोड़ा सा तेल या घी लगा देंगे और इसके बीच में एक लोई रख के इस तरह से ज़ोर से दबा देना है। और ये देखिए ये जो स्नैक्स है बिल्कुल अच्छे से पतला बिल गया है। अब हम इसे आराम से उतार लेंगे। ये बहुत ही आसानी से उतर जाता है, इसमें तेल लगा होता है इस वजह से ये चिपकता नहीं। और ये देखिए मैंने थोड़े से बनाकर तैयार कर लिए हैं। एक साथ हमें ये ज़्यादा नहीं बनाने हैं क्योंकि ये आपस में चिपक जाते हैं। पहले हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं, बाकी के हम बाद में बनाकर तैयार करेंगे। तेल को हमने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब वो बनी हुई पापड़ी हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद थोड़ी देर में हम इन्हें पलट देंगे और इसी तरह से लटते पलटते हुए इनमें गोल्डन कलर आने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। जब भी सुबह या शाम की चाय के साथ आपका कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करता है तो आप इन्हें बनाकर खा लीजिए। ये बहुत ही टेस्टी Crispy स्नैक्स है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। आप इन्हें एक बार बनाकर कुछ दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और बाकी के भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.